नमस्काव सीने आज कल नियूज में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साच्चे इतना चौध हिचले रुख करते देश दुन्या की तमाम बड़ी खबरों की ओर अर्विन केज़ जिवाल की खिलाफ आरोप लगाने वाले कपिल मिश्रांशन पर बैट गए कपिल की मांग है कि आप नेताओं की विदेश दोरे की फंडिंग का सोर्स बताया जाए कपिल के मताबिक के जिवाल सरकार संजे सिंग, आशीश खेतान, सतेंदर जेन, रागव चड़ा और दुर्गेश पाचक की फोरिन ट्रिप की जानकारी सर्जिक की जाए कुल वुशन जादव मामले में भारत को बड़ी कूट प्लितिक जीत मिली है, नीदर लेंड के हेग इस्तित अंदर राष्टे नियाय अदालत ने जादव की फासिकी सजा की तामील पर रोक लगा दी है मारत में पाकिसानी सान्य अदालत के इस फैसले के खिलाफ इस अदालत में आठ मई को अपील की थी, जिस पर अब 15 मई को सुनवाई होगी बहुजों समाजवादी पारटी ने बड़ा फैसला किया है, पारटी के गदावन नेत और सबसे बड़े मुस्लिम चहरे नसीमुदिन सिद्की को पारटी से निशकासित कर दिया गया है, साथ ही उनके बेटे अबजब सिद्की को भी निशकासित किया गया है, दोनों पर प संक्यों ने उन्हें किड्नाप कर लिया था फे आज के शव पर गोलियों के निशान पाए गए हैं साहरनपूर के शबीरपूर में दली ठाकूर संगर्ष के विरोध में साहरनपूर जल उठा दलीतों ने शहर में जगा जगा जम कर उपद्व किया आगजनी के और पत्राव करते हुए पुलिस को डडा लिया साहरनपूर में हुई इस इंसा पर सियम यूग यादी तेनाथ ने कड़ा एक्शन लेते वे डीजीपी सुर्खान सिंग और प्रमुक ग्रेस अचीब देवाशीश पांडा से जवाब तलब किया बिहार में शराब बंदी के बावजित बिक्रई शराब पर जब सियम इंडिया ने जिले के बिया थानाशेत्र में जायजा लिया तो माज़रा कुछ और ही निकला जिसको लेकर सीयम इंडिया पर चली खबर पर ततकाल कारवाई करते विए बियात अनशेत्री में बोचपुर पुलिस ने चापे मारी अभियान चलाया और एक बड़ी सफलता हासिल करते विए शिराप के नशे की हालत में नौ लोगों को ग्रफतार किया है बोचपुर जिले में अनिश्चित काली धरने पर बैठे ग्रह रक्षकों ने सरकार और प्रिशासन को चतामनी देते वे कहा है कि समान काम के लिए समान वेतन के आदेश को सरकार तुरंत लागू करे अन्यखा हम अपना अंदोलन जारी रखेंगे बोचपुर में घूस नहीं देने पर एक शक्स को प्रतारित करने का मामला सामने आया है बता दे की ट्रेचरी विभाग में पिछले आठ दिनों से अपने और अपने नौ साथियों के दो महिने के बाकाय वेतन के लिए दौड लगा रहे मैनेजर रामीश्वर प्रसाद गर बोचपुर के पीरो थाना शेत्र में बदमाशों ने एक सैनेटरिंग ठेकेदार की गोली मारकर हत्या कर दिया अपराधियों ने हत्या करने के बाद ठेकेदार किशब को रेलवे चैक पर फेक दिया और फरार हो गए सूचना मिले के बाद मौके पर पहुंचे पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए आरा सदर अस्पताल बेज दिया बोचपुर के मुफसिल धाना शेते के जमीरा गाउं के पास शौच के दौरान गारी से धका लगने से एक वरिद परमेश्वर जख्मी हो गया जिसे स्थाने लोगों के सायोक से इलाज के लिए आरा सदर अस्पताल में भर्दी कराए गया बिष्टाचार के आरोपों में पूर राष्ट्रपती पार्गून के पच्से हटाय चाने के बाद साथ कोरिया में राष्ट्रपती चुनाव के लिए वोटिक शुरू हो गई है चुनाव में डैमोक्रेटिक पार्टी ओफ कोरिया के उमीद वार और उधारवादी विचारधारा के मून जे इनको मध्य मारगी विचारधारा के आज चलसू से करी टकर मिलने के उमीद है अमारिका के राष्ट्रपती डोनाल ट्रम्प ने संगे जाच एजन से अफबी आई के निदेशक जेम्स कौमी को पस्से हटा दिया है गौध्रेज समू के प्रमुक आदी गौध्रेज ने अपटे बेटी निसाबा को समू की प्रमुक कमपनी गौध्रेज कंजूमर एर प्रडेक्ट लिमिटेट की कमांड सौपने का आईलान किया है आदी पिछले सत्रा सालों से कमपनी के शीर्षपत की जिम्मधारी समाल रहे थे एक मैगजीन ने निसाबा का नाम देश की 25 सबसे प्रभावशाली महिलाओं के लिस्ट में डारा है बारते मैला किरके टीम के पूर कप्तान जूलन गोस्वामी वूमेंस वंडे किरकेट में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाली नमबर वन बॉलर बन गई है जूलन के नाम वंडे किरकेट में अब 181 विकेट है इससे पहले ये रिकॉर्ड ऑस्टेले बॉलर कैतरीन फिट्स पैट्रिक के नाम था जिन्होंने अपने करियर में 181 विकेट लिये थे नेशनल सिंगर जस्टिन बीबर को भारत में परफॉर्म करने के लिए मुंबाई पहुँच चुके है जहां उनका जबर्दस सुआगत हुआ बीबर की सुरक्षा में सल्मान खान के बॉडिगाट शिरा दिखे बीबर के लिए सुरक्षा से लेकर मैनेजमेंट तक खास इंतिजाम किये गए वहीं बीबर भारत में परफॉर्म देने के लिए काफी रोमान चीत है साथ बड़ी खबर में फिलाल इतना ही देश दुने की ताज़ा तरी खबरे देखने के लिए आप देखते लिए सिना आज कल नियूज समस्कार लोगतंत्र का चाथा इस्थम्भ है मीडिया पूरे देश की खबर देश ही नहीं विदेशों की खबर हर खबर पर होगी पैनी नजर खबरे ही नहीं साथ में होगा भरपूर मनोरंजन जी हाँ तो देखते रहिए सी एम इंडिया टीवी खबरों की हकीकत मनोरंजन के साथ क्या है